हेलो गुड इवनिंग साथियों, मैं डॉक्टर DK गंगवार एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel DK career classes में। जैसा कि साथियों मैंने आपको जो है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मॉडल पेपर फर्स्ट बॉटनी का जो है फ़र्स्ट सेम का दे रखा है। अब उसी से संबंधित मैं यहाँ पर एक दूसरा मॉडल पेपर आपके सामने लेके आया हूँ जो आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। इसमें मैंने बहुत सारे important long question, short question और वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस का कलेक्शन किया है जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। तो देखते हैं आइए साथियों किस तरह के क्वेश्चनों को मॉडल पेपर सेकंड में रखा गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं बॉटनी में हमने सबसे पहले ही जो आपका टाइटल रहा है माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी, उसका हमने दूसरा मॉडल पेपर आपके लिए दिया है और उसमें टाइमिंग आपकी थ्री आवर रहेगी, मैक्सिमम मार्क्स आपके सेवेंटी फाइव रहेंगे। और जैसा कि नोट लिखा हुआ है all the section as per instructions, आपको जितने भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं सभी सेक्शन में उनको आपको फॉलो करना है। आइए साथियों देखते हैं हम लोग सेक्शन नंबर ए, यानी कि note attempt all five question, each short question carry three marks. यहाँ पर सभी पांच क्वेश्चन आपको करने हैं इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग और ये शॉर्ट क्वेश्चन है बेटा, और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए थ्री मार्क्स रखे गए हैं, यानी कि टोटल ये फिफ्टीन मार्क्स का पोर्शन रहेगा आपका सेक्शन ए। इसमें हम सबसे पहले क्वेश्चन पर चर्चा करते हैं। क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है, देखिए, different between light microscope and electron microscope. आपके सिलेबस में बेटा दो तरह के माइक्रोस्कोप पढ़ाए गए हैं आपको यूनिट फर्स्ट में, लाइट माइक्रोस्कोप और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस भी पूछ रहा है वो कि क्या-क्या अंतर है लाइट माइक्रोस्कोप में और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में। क्लियर टू ऑल, आप अच्छे से समझ गए होंगे। सेकंड है बेटा फर्मेंटेशन। पूछ रहा है फर्मेंटेशन क्या है, आपको बताना है, फर्मेंटेशन की डेफिनेशन देनी है, फर्मेंटेशन को आपको अच्छे से डिफाइन करना है, उसके बारे में बताना है कि ये प्रोसेस किस तरह से होती है, इसमें कौन-कौन से बैक्टीरिया पार्टिसिपेट करते हैं, यानी कि कम टाइम में आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं वो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। क्लियर। नेक्स्ट है वायराइड्स। वायराइड्स जो होते हैं बेटा आपने अच्छे से पढ़े हुए हैं सिलेबस में, वायराइड्स क्या होते हैं आपको वायराइड्स के बारे में बताना है, वायराइड्स की डेफिनेशन देनी है, वायराइड्स की डिस्कवरी किस साइंटिस्ट ने की थी वो बताना है, और वायराइड्स को सबसे पहले किसने देखा था और कहाँ पे देखा था, या वायराइड्स से होने वाली कौन-कौन सी डिजीज़ हैं, इतना आपको करना है इसमें, ठीक है ना। नेक्स्ट है आपका सीनोबियल थैलस। अब आप सीनोबियल बर्ड जब आया तो समझ गए होंगे कि आपने एक एल्गी को स्टडी किया है जिसका नाम है बेटा बॉलबॉक्स। तो बॉलबॉक्स की कॉलोनी जो होती है वो सीनोबियल कॉलोनी होती है, ठीक है, जो रेक्टेंगुलर शेप्ड में होती है, बॉल लाइक स्ट्रक्चर होता है, उसी को हम लोग सीनोबियल कॉलोनी कहते हैं या सीनोबियल थैलस कहते हैं। क्लियर टू ऑल। तो आप उसी कॉलोनी के बारे में लिखेंगे, कितनी सेल्स पाई जाती हैं इसमें, किस तरीके का शेप होता है और किस एल्गी में पाई जाती है। क्लियर। नेक्स्ट है आपका सिस्टोकार्प।
ये जो बेटा सिस्टोकार्प आप देख रहे हैं, ये आपका सिस्टोकार्प जो है पॉलीसिफोनिया में पाया जाता है। आपने एक एल्गी को पढ़ा है जिसका नाम है पॉलीसिफोनिया और उसमें पाया जाता है आपका सिस्टोकार्प, ठीक है। तो इस पर आपको जो है एक छोटा सा जो है शॉर्ट नोट देना है सिस्टोकार्प पे, ठीक। नेक्स्ट आता है क्लैम्प कनेक्शन। ये क्लैम्प कनेक्शन जो है ये बेटा फंजाई से लिया गया है। तो इसमें जो है मेल और फीमेल जो होते हैं, हाइफी जो होते हैं वो एक दूसरे से ज्वाइंट होते हैं, तो उसी फिनोमिना को हम लोग क्लैम्प कनेक्शन कहते हैं। तो इसको आप एक शॉर्ट नोट देना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है टीलिटोस्पोर। तो टीलिटोस्पोर हमने आप लोगों को, हमने भी पढ़ाया है और टीचरों ने भी आपको पढ़ाया होगा, जो जो स्टूडेंट जहाँ जहाँ स्टडी करते हैं। आपके सिलेबस में bsc 1st Sem में एक जो है बेसिडियोमाइसिटीज़ का मेंबर है जिसका नाम है पक्सीनिया, और पक्सीनिया जो है हेट्रोसाइक्लिक फंगस है बेटा, ठीक है। इसमें जो है फाइव स्टेजेस में इसकी लाइफ साइकिल कंप्लीट होती है। तो उसी में टीलिटोस्पोर इसकी सेकंड स्टेज, स्टेज है और वो वीट पे पाई जाती है, ठीक है। बारबेरी जो है बेटा फाइव स्टेजेस में अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करता है। इसके टू होस्ट होते हैं, प्राइमरी होस्ट वीट होता है, सेकेंडरी होस्ट बारबेरी होता है। वीट मैदानों में पाया जाता है, प्लेन एरियाज में पाया जाता है, और बारबेरी जो है हिल एरिया में पाया जाता है, ठीक है। सेक्शन बी, चलो सेक्शन बी देखो बेटा, इसमें है हमारा note attempt any two question out of the following, each question carry seventy five, seven point five marks. यानी कि यहाँ पे जो क्वेश्चन दिए गए हैं उनमें से आपको कोई दो क्वेश्चन करने हैं और प्रत्येक के जो मार्क्स होंगे बेटा वो सेवन पॉइंट फाइव यानी साढ़े सात नंबर का एक क्वेश्चन है। टोटल आपको यहाँ से पंद्रह मार्क्स मिलेंगे, फिफ्टीन मार्क्स मिलेंगे, ठीक है ना। पहला देखते हैं हम लोग अल्कोहलिक बेवरेजेस। तो आपने सिलेबस में पढ़े होंगे अल्कोहलिक बेवरेजेस कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। इसमें आपको पढ़ाया गया है beer, wine, whisky, brandy, rum, ये सब आपके अल्कोहलिक बेवरेज हैं। इनमें अलग-अलग जो है अल्कोहल की क्वांटिटी होती है, अलग-अलग कंटोनेंट, कंपोनेंट से ये बने हुए होते हैं, ठीक है। तो ये अल्कोहलिक बेवरेज आप लोग अच्छे से पढ़ के जाइएगा। बायो फर्टिलाइज़र, यहाँ पे बेटा मिस्टेक हुई है, ये वी आई ओ होगा, जहाँ पे ए बना हुआ ए की जगह पे ओ होगा, ठीक है ना। तो ये बाई मिसप्रिंट हो गया। बायो फर्टिलाइजर्स, तो ये बायो फर्टिलाइज़र है बेटा जिन्हें जैव उर्वरक बोलते हैं। आप लोगों को पढ़ाए गए हैं अच्छे से, इनको पढ़ के जाइएगा, ठीक है ना। जैसे आपने एजोला को पढ़ा होगा, एनाबीना को पढ़ा होगा, नॉस्टॉक को पढ़ा होगा, ठीक है। ये सब बायो फर्टिलाइज़र हैं, ठीक है ना। इनका हम लोग ऑर्गेनिक खेती में यूज़ करते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग में यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है write a note on Alternaria. Alternaria बेटा जो है ड्यूटेरियोमाइसिटीज़ का मेंबर है और ये एक फंगस है, ठीक है, जिसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। उसके बारे में आपको बताना है अल्टरनेरिया के बारे में, ठीक है। इसको अल्टरनेरिया सोलेनाई के नाम से जाना जाता है और ये ईयरली ब्लाइट ऑफ पोटैटो नाम की डिसीज़ को कॉज करता है, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा बेसिडियोकार्प। अब ये जो बेसिडियोकार्प आया, ये बेटा जो है बेसिडियोकार्प हमारा पाया जाता है ये भी फंगस में ही पाया जाता है, जो पक्सीना की हमने बात करी तो इसी में मिलते हैं बेसिडियोकार्प, और जिसमें बनते हैं बेसिडियोस्पोर, ठीक है ना, तो इसीलिए बेसिडियोकार्प कहा जाता है। और अगर हम बात करें बेसिडियोकार्प की तो जो आपको हमने जो है एक फंगस पढ़ा रखा है जिसको हम लोग एग्रीकस कहते हैं, तो एग्रीकस की जो प्लांट बॉडी होती है उसको भी हम लोग बेसिडियोकार्प के नाम से जानते हैं, ठीक है ना, ये आप देख लेंगे वहाँ से। नेक्स्ट है आपका सेक्शन सी, और सेक्शन सी में आपको बेटा कोई जो है थ्री क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं। Attempt all question out of the following each question carry fifteen marks और fifteen into three equal to forty five marks. यानी कि जहाँ पे निम्नलिखित क्वेश्चन दिए गए हैं इनमें से आपको कोई तीन क्वेश्चन करने हैं और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए पंद्रह नंबर रखे गए हैं। टोटल आपको सेक्शन सी से पैंतालीस नंबर का मटेरियल मिलेगा। देखिए पहला ही क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। What are various type of life cycle found in Saccharomyces. कह रहा है कि सैक्रोमाइसिस जिसको हम लोग ईस्ट के नाम से जानते हैं उसकी लाइफ साइकिल में कितने प्रकार की various type of life cycle पाई जाती हैं, यानी सैक्रोमाइसिस में किस किस तरह की लाइफ साइकिल पाई जाती है। और डिस्क्राइब विद सुटेबल डायग्राम, आपको इसका वर्णन करना है नामांकित चित्रों की सहायता से। तो आपको बेटा हमने भी पढ़ाया है और टीचरों ने भी पढ़ाया होगा कि सैक्रोमाइसिस जो होता है उसमें दो तरह की लाइफ साइकिल पाई जाती है, हैप्लोइंटिक और डिप्लोइंटिक। तो हैप्लोइंटिक और डिप्लोइंटिक दोनों लाइफ साइकिल की चर्चा आपको करनी है विद डायग्राम के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is genetic recombination, explain transformation in bacteria. तो ये बैक्टीरिया में बेटा रिप्रोडक्शन की बात कर रहा है। जेनेटिक रिकम्बिनेशन मतलब बैक्टीरिया में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो वहाँ पे बेटा गैमीट्स का तो फ्यूजन होता नहीं है बैक्टीरिया में, हमने भी पढ़ा है आपको। बैक्टीरिया में केवल जेनेटिक मटेरियल जो होता है एक सेल से दूसरी सेल में ट्रांसफ़र होता है। तो एक रिसीवर सेल होती है और एक डोनर सेल होती है। तो वो प्रोसेस आपको रिकम्बिनेशन में दिखानी है और ट्रांसफॉर्मेशन को दिखाना है विद डायग्राम के और एक्सप्लेन करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन देखिए बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है describe the life cycle of Ectocarpus with suitable diagram. Ectocarpus आपको हमने पढ़ाया था और आप लोगों ने खुद भी स्टडी किया होगा बुक्स की हेल्प से या किसी क्वेश्चन बैंक से या नोट्स की हेल्प से। तो एक्टोकार्पस की लाइफ साइकिल आपको अच्छे से विद डायग्राम के दिखानी है अपनी कॉपी में, ठीक है बेटा।
नेक्स्ट है describe life cycle of Agaricus, also describe fairy ring. तो ये डिस्क्राइब जो लाइफ साइकिल है बेटा एग्रीकस की, this is called mushroom, commonly known as ढींगरी, कुकरमुत्ता है, मशरूम, अलग अलग भाषाओं में अलग अलग क्षेत्र में इसको बोला जाता है। तो उसकी पूरी लाइफ साइकिल आपको बतानी है, ठीक है, हैबिट हैबिटेट से लेके और माइसीलियम और इसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और आल्सो डिस्क्राइब फेरी रिंग। मैंने बताया था जब इसका माइसीलियम जो होता है अंडरग्राउंड होता है और ये जब रिंग की फॉर्म में डेवलप करता है तो छोटे छोटे अम्ब्रेला लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देती हैं और उन्हीं स्ट्रक्चर को हम लोग फेरी रिंग के नाम से जानते हैं। क्लियर। नेक्स्ट है describe a detail account of disease management. आपको हमने प्लांट पैथोलॉजी पढ़ाया बच्चों, और उसमें खूब अच्छे से बताया गया है कि डिसीज़ जो होती है प्लांट्स पे उनको किस किस तरीके से कंट्रोल किया जा सकता है। तो डिसीज़ मैनेजमेंट पे एक लॉन्ग क्वेश्चन पूछ रहा है ये, ठीक है ना। आपको बताना पड़ेगा डिसीज़ की डेफिनेशन और डिसीज़ की स्टडी हम लोग किसके अंतर्गत करते हैं, ये सब बताना पड़ेगा। प्लांट्स पे कौन कौन सी डिसीज़ कॉज होती हैं, बैक्टीरियल डिसीज़, वायरल डिसीज़ और आपकी फंगल डिसीज़, और उनको किस किस तरीके से हम लोग कंट्रोल करते हैं। तो ये पूरा डिसीज़ का डिटेल मैनेजमेंट प्रोग्राम यहाँ पे पूछा गया है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है write an essay on the transmission of virus. ये वायरस का बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, काफ़ी समय से यूनिवर्सिटी इसको पूछती है बार बार, और लास्ट ईयर ये नहीं पूछा गया था। लास्ट ईयर केवल वायरस के बारे में पूछा गया था और वायरस का डायग्राम पूछा गया था, बट इस बार इसके आने के पूरे चांसेस हैं। Essay on the transmission of virus, यानी कि वायरस का एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिशन कैसे होता है, अर्थात वायरस एक जगह से दूसरी जगह कैसे पहुंचता है। तो इसके कई मेथड हैं बेटा, by soil, by agriculture tools, by grafting, by seeds, है ना, बाई एयर, बाई रबिंग। तो इस तरीके से ये कई इसकी एजेंसीज हैं जो वायरस एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाता है। बढ़िया से इसको तैयार कर लीजिएगा, बहुत इजी क्वेश्चन है और आराम से आपके 15 मार्क्स कवर हो सकते हैं। अब लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, write an essay on economic important of algae. ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, इजी क्वेश्चन है और जनरल क्वेश्चन है। इसको हमने बहुत अच्छे से अपने बच्चों को नोट्स में पढ़ाया है कॉलेज में, और जो भी बच्चे हैं जिन्होंने जहाँ जहाँ पढ़ रहे हैं उन्होंने अच्छे से इसको पढ़ा होगा आई होप, और अच्छे से आप लोग अपनी एग्जाम कॉपी में इसको एक्सप्लेन करेंगे तो यहाँ से मार्क्स आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे। तो इस पर आपको पूरा ऐसे लिखना है बेटा। तो एल्गी के जो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट हैं जनरली उनको मैं हम लोग जो हैं टू पार्ट्स में स्टडी करते हैं या दो भागों में उनको पढ़ते हैं। एक तो होता है हमारा जो है useful economic important of algae और दूसरा होता है हमारा harmful economic important of algae. ठीक है, तो सारी चीज़ें आपको अच्छे से स्टडी कर लेनी है और ये पेपर आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा। तो साथियों इस चैनल को हमारे DK Career Classes को जो है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है। और इसकी पीडीएफ बेटा हमारे Telegram group DK Career Classes में मिल जाएगी, जो अभी हमने आपको पेपर दिया है, आप लोग वहाँ से पीडीएफ को भी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है साथियों, इसी के साथ good night, thank you, thank you, thank you.